Hello friends, welcome to your own channel Daily Stock. तो दोस्तों, इस वीडियो के अंदर हम टॉप थ्री ऐसे स्टॉक के बारे में बात करेंगे जिनका मार्केट कैप 500 करोड़ के नीचे का है और वो आने वाले टाइम पे हमें काफ़ी अच्छे रिटर्न दे सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए, एक बात आपको समझनी चाहिए कि जो 10-15 रुपए पे ट्रेड हो रहे होते हैं तो वो एक तरीके से penny stocks नहीं होते हैं। जैसे कि एक तरीके से जो जेपी पावर है, जो सुजलॉन एनर्जी है, जो रतन पावर है, तो ये कंपनी एक तरीके से penny stocks नहीं है, क्योंकि इनके मार्केट कैप की अगर हम बात करेंगे पाँच से छः हज़ार करोड़ का मार्केट कैप इन कंपनी का है, तो वहाँ पर हम इन्हें penny stocks नहीं बोलेंगे। लेकिन यहाँ पर हम 10 से 15 रुपीज़ के स्टॉक के बारे में बात नहीं करेंगे। यहाँ पे हम उन कंपनीज के बारे में बात करेंगे जिनका मार्केट कैप लगभग 400 से 500 करोड़ के लगभग का है और वहाँ पर हमें काफ़ी अच्छी आने, आने वाले टाइम पे एक अच्छा कैपिटल एप्रिसिएशन हमें देखने को मिल सकता है। तो देखिए, पहला स्टॉक है जिसका नाम है एसबीसी एक्सपोर्ट। तो देखिए, लगभग 8.10 रुपीज का इसका ऑल टाइम हाई है। तो वहां से अगर हम देखेंगे अराउंड मोर देन 20% ये स्टॉक गिर चुका है। और अगर देखेंगे तो इसके फंडामेंटल्स की अगर हम बात करेंगे, कंपनी के फंडामेंटल्स काफ़ी अच्छे हैं। कंपनी IT services में भी ये कंपनी काम करती है। उसके अलावा अगर हम देखेंगे तो ट्रैवल इंडस्ट्री में भी ये कंपनी काम करती है। देखा जाए तो जो इंडस्ट्री आने वाले टाइम पे काफ़ी अच्छे तरीके से ग्रो हो सकती है, तो वहाँ पे ये कंपनी काम करती है। और अगर आपको इसका पूरा डिटेल्ड एनालिसिस देखना है तो आप यूट्यूब पे जाके सर्च कर सकते हो एसबीसी एक्सपोर्ट Dailystock, तो वहाँ पे वीडियो आ जाएगा, तो आप इसका पूरा डिटेल्ड एनालिसिस देख सकते हैं। अब अगर हम दूसरे स्टॉक की बात करेंगे तो उसका नाम है विकास इकोटेक। तो देखिए, लगभग तीस रुपए का इसका ऑल टाइम हाई है। तो वहां से अगर हम देखेंगे तो 70 से 80 परसेंट ये स्टॉक गिरा है। तो ऐसा नहीं है कि यहाँ से ये स्टॉक नहीं गिर सकता, यहाँ से भी ये स्टॉक गिर सकता है। लेकिन यहाँ पर अगर हम देखेंगे तो केमिकल इंडस्ट्री में ये स्टॉक काम करता है। जिस तरीके से हमें यहाँ पे इंडिया से जो केमिकल्स एक्सपोर्ट हो रहे हैं तो वहाँ पे देखा जाए तो ये स्टॉक आपके रडार पे होना चाहिए, तो कि पूरी केमिकल इंडस्ट्री काफ़ी अच्छे तरीके से ग्रो हो रही है। तो वहाँ पर अगर हम देखेंगे तो विकास इकोटेक के जो नंबर्स है, जो फाइनेंशियल नंबर्स है, वो भी अच्छे तरीके से इंप्रूव हो सकते हैं। तो देखा जाए तो एक वैल्यूएशन कंफर्ट भी हमें यहाँ पे मिलता है। लगभग 500 करोड़ के मार्केट कैप पे विकास इकोटेक का स्टॉक अवेलेबल है। तो आप penny stocks में आप विकास इकोटेक पे भी नजर रख सकते हैं। अब अगर हम थर्ड स्टॉक की बात करेंगे जिसका नाम है माइनटेक इंडिया लिमिटेड। तो देखिए, इसका भी हमने पूरा डिटेल्ड एनालिसिस बनाया हुआ है और जब हमने इस पे बनाया था तो लगभग ढाई सौ रुपये के लगभग ये स्टॉक ट्रेड कर रहा था और वहां से लगभग तीन सौ रुपये का हाई बनाया था। तब हमने इसमें रिकमेंडेशन नहीं दिया था। लेकिन अगर हम अभी देखेंगे तो अभी 200 करोड़ के नीचे का मार्केट कैप हमें माइनटेक का नजर आता है। और एक बात आपको समझनी चाहिए कि जितनी भी IT services वाली कंपनीज है उनकी डिमांड यहाँ पे बढ़ रही है, यानी कि जो उनके कॉन्ट्रैक्ट है, जो उनके रेवेन्यू के नंबर्स है, वो काफ़ी अच्छे तरीके से ग्रो हो रहे हैं। वहां पर लगभग डेढ़ सौ करोड़ के मार्केट कैप वाली कंपनी जिसका नाम है माइनटेक इंडिया लिमिटेड, तो इसमें आप अपना ध्यान देख सकते हो, क्योंकि अगर आप देखोगे तो ऑल टाइम हाई से 50 परसेंट से भी ज़्यादा ये कंपनी गिर चुकी है। तो वैल्यूएशन कंफर्ट भी हमें यहाँ पे मिलता है। ऐसा नहीं है कि एक लॉस मेकिंग बिजनेस है, तो ये कंपनी भी आप आपके रडार पे रख सकते हो। तो ये जो तीन कंपनीज है, ये हमें ऐसा लगता है कि यहाँ पे एक वैल्यू पॉइंट ऑफ व्यू से ये कंपनीज अच्छी लगती है, तो एक तरीके से आप इन कंपनीज को अपने रडार पे रख सकते हो। जब आपको वैल्यूएशन कंफर्ट मिलता है तब आप इसमें यहाँ पे इन्वेस्ट कर सकते हो। लेकिन मैं आपको बता दूं कि ये जो स्मॉल कैप कंपनीज है, जहाँ पे हमें ये 400-500 करोड़ का मार्केट कैप है, तो ये काफ़ी रिस्की कंपनीज होती है। ऐसा नहीं है कि ये स्टॉक यहाँ से और नहीं गिर सकते, ये गिर सकते हैं। लेकिन जो तीनों स्टॉक जिसके बारे में हमने यहाँ पे बात की, तो आने वाले टाइम पे इनकी जो पूरी इंडस्ट्री है वो काफ़ी अच्छे तरीके से ग्रो हो सकती है और वहाँ पे इन कंपनीज को भी एक अच्छा खासा बेनिफिट मिल सकता है। तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से ही आपने इन्वेस्ट करना चाहिए। तो दोस्तों मैं होप करता हूँ जो तीन स्टॉक के बारे में हमने आज बात की वो आपको अच्छे समझ में आ गए होंगे। अगर आप चाहते हैं कि हम हर वीकेंड पे आपके लिए penny stock के लिए लिस्ट लेकर आए हैं, लेकर आए, तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं, तो हम जरूर हर वीकेंड पे यानी कि हर संडे के दिन हम आपके लिए वीडियो लेकर आएंगे। ओके दोस्तों, thank you, have a nice day.